इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें जो जुड़ी है A1, A2 मिल्क से पिछले तीन दिन के अंदर ये दूसरी बड़ी खबर आई है पहले आपको बेग्ग्राउंड बता दें 23 अगस्त को FSSAI ने कहा था कि A1, A2 के नाम से कोई भी घी मक्खन या दूसरे प्रोड़ी खबर यही है कि इस फैसले को FSSAI ने पलट दिया है FSSAI की ओर से जारी एक लेटर में कहा गया है कि इस रोग को वापस ले लिया है हालाएं कि इस लेटर में इस बारे में कोई जानकारी नहीं दिये कि पिछले तीन दिन पहले A1, A2 डेरी प्रोड़क्ट पर रोग क्यों लगाई गई और अब तीन दिन के अंदर ही इस फैसले को क्यों पलट दिया गया इस लेटर में कहा गया है कि फिलहाल A1, A2 डेरी प्रोड़क्ट का बिजनस करने वाली कमपनी से बाचीत करने तक A1, A2 डेरी प्रोड़क्ट को बेचने से रोखने वाले फैसले को वापस ले लिया है ये लेटर आपको बता दें FSCI की ओर से सभी राज और यूनिट टेरिटरीज के कमिशनर और फूट सेफटी को लिखा गया है साथी साथी ये डिरेक्टर और और रिजनल ओफिसेज को भेजा गया है साथी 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 ये CTO और FSCI के दूसरे अधिकारियों को लेटर जारी किया गया है और FSCI की वेबसाइट पर भी ये लेटर अप्लोड किया गया है आपको बता दे से पहले तेई सगस्त को खबर आई थी कि अब बाजार में A1, A2 के नाम से घी मक्षन या दूसरे डेरी प्रोडक्ट नहीं बिकेंगे FSCI ने घी मक्षनी बलके बाकी दूसरे डेरी प्रोडक्ट को भी बेचने पर रोक लगा दी थी FSCI ने कहा था कि A1, A2 का संबन्द प्रोटीन से होता है उन्होंने EVE Commerce FBO को निर्देश दिया था कि अपनी वेबसाइट से A1, A2 प्रोटीन संबन्द सभी दावों को हटा ले इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें जो जुड़ी है A1, A2 मिल्क से पिछले तीन दिन के अंदर ये दूसरी बड़ी खबर आई है पहले आपको बेग्ग्राउंड बता दें 23 अगस्त को FSCI ने कहा था कि A1, A2 के नाम से कोई भी घी मखन या दूसरे प्रोड़क्ट नहीं बिकेंगे और अब इस फैसले को FSCI ने पलट दिया FSCI की ओर से जारी एक लेटर में कहा गया है कि इस रोग को वापस ले लिया है हालाएं कि इस लेटर में इस बारे में कोई जानकारी नहीं दिये कि पिछले तीन दिन पहले A1, A2 डेरी प्रोड़क्ट पर रोग क्यों लगाई गई साथी साथ ये डारे के दूसरे अधिकारियों को लेटर जारी किया गया है और FSCI की वेबसाइट पर भी ये लेटर अप्लोड किया गया है आपको बता दे इस से पहले तेही सगस्त को खबर आई थी कि अब बाजार में A1, A2 के नाम से घी मक्खन या दूसरे डेरी प्रोडक्ट नहीं बिकेंगे FSCI ने घी मक्खन ये बलके बाकी दूसरे डेरी प्रोडक्ट को भी बेचने पर रोक लगा दी थी FSCI ने कहा था कि A1, A2 का संबंद प्रोटीन से होता है उन्होंने E-commerce, FBO को निर्देश दिया था कि अपनी वेबसाइट से A1, A2 प्रोटीन संबंद सभी दावों को हटा ले किसान तक, खाना है तो उगाना है